चलिए अब डिस्कस करते हैं क्वेश्चन नंबर 17, जहां पे आपसे पूछा है कि इन अ ट्रायंगल एबीसी, ये आपके सामने एबीसी ट्रायंगल है, इसके वर्टिसेस गिवन है ए के टू थ्री, बी के फोर माइनस वन एंड सी के वन और टू गिवन है वर्टिसेस। आपसे बोला है find the equation and length of the altitude from the vertex A, यानी कि ए से आपने एक एल्टीट्यूड डाला कहां पे, बी पे। तो जो रेड वाली लाइन दिख रही है ना, यही अपना एल्टीट्यूड है। आपसे इसका लेंथ पूछा हुआ है और साथ में आपसे बोला हुआ है कि आप इक्वेशन बताओ, ठीक है, इसका इक्वेशन भी बताओ और आप इसकी लेंथ भी फाइंड करोगे। तो देखो इंपॉर्टेंट ये हो जाता है कि ये किस लाइन पे परपेंडिकुलर डाला है। अगर आपको मैं पिछले क्वेश्चन को थोड़ा रिकैप कराऊं, याद है ये जो परपेंडिकुलर है ना, ये जिस लाइन पे डला होता है वो ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि इंफॉर्मेशन वही लाइन प्रोवाइड कराता है, ए बी सी की इंफॉर्मेशन ये लाइन प्रोवाइड कराता है। बेशक से मामला इसका सेट हो रहा होता है, मतलब कि लेंथ इसका निकल रहा होता है, लेकिन इंफॉर्मेशन ये बताता है। इन अ सिमिलर फैशन अगर आप चीज़ों को नोटिस करोगे, लेंथ आपको इस रेड वाले लाइन की निकालनी है, बट ये बी सी जो है ना बेस, ये सारे डिटेल प्रोवाइड कराएगा। तो सबसे पहले आपको इस बी सी लाइन का इक्वेशन पता करना होगा ताकि वहां से आप ए बी सी निकाल लो। तो चलिए इस कहानी को शुरू करते हैं। आपके पास वर्टिसेस है ए बी सी यहाँ पे, ठीक है। अब आपको स्लोप निकालना है, क्या निकालना है, स्लोप निकालना है। पॉइंट्स है ना, दो पॉइंट है, दो पॉइंट की मदद से आप क्या निकालोगे, स्लोप निकालोगे। आपको पता है स्लोप कैसे निकलता है दो पॉइंट की मदद से। यहाँ पे हम लिखते हैं स्लोप, let me write, fine. तो दो पॉइंट की मदद से स्लोप निकलता है, m is equal to y two minus का y one divided by x two minus का एक्स वन, राइट। अच्छा, अब आपके मन में सवाल होगा स्लोप क्यों निकाला? यार स्लोप इसलिए निकाला ताकि स्लोप की मदद से हम इक्वेशन बना पाए। इस लाइन का इक्वेशन भी तो नहीं है ना, अगर इक्वेशन होता तभी तो हम ए बी सी निकालते, ठीक है। जैसे आप यहाँ पे नोटिस करो इस क्वेश्चन में, अगर मैं आपको दिखाऊं, ये पूरा इक्वेशन है, ऐसा इक्वेशन नहीं है मेरे पास इस लाइन का फिलहाल, ठीक है। अगर मैं यहाँ पे दिखाऊं, इस लाइन का मेरे पास वैसा इक्वेशन नहीं है। तो पहले हम स्लोप निकालेंगे। अब देखो स्लोप निकालने के लिए आपको एक्स वन वाई वन सबकी जरूरत पड़ेगी। तो इसे मान लो एक्स वन, इसे मान लो वाई वन, इसको मान लो एक्स टू, इसको मान लो वाई टू, राइट। तो ये सारी वैल्यू आपने कंसीडर कर ली, ओके। अब आप क्या करोगे, यहाँ पे पुट कर दोगे, स्लोप निकल जाएगा। तो सेम चीज़ किया गया, let slope of line B C, B C line का स्लोप निकाला गया, वही y two minus y one. देखो यहाँ पे वही चीज़ करके स्लोप निकाला हुआ है माइनस वन, राइट। तो स्लोप निकल के आ गया माइनस वन। ये चीज़ समझ गए यहाँ तक। अब स्लोप आ गया इसका माइनस वन, तो इसके स्लोप से इस लाइन का क्या लेना देना, बहुत बड़ा लेना देना है। ये लाइन और ये लाइन आपस में परपेंडिकुलर है, और जब दो लाइन आपस में परपेंडिकुलर होते हैं, जब दो लाइन आपस में परपेंडिकुलर होते हैं तो उस वक्त जो स्लोप इसका होगा ना, इसका स्लोप, इसका स्लोप हम फॉर्मूले की हेल्प से निकाल लेंगे। कैसे, देखो हेल्प हम कैसे लेंगे, m one multiply by m two is equal to minus of m minus of one, यानी कि इस लाइन और इस लाइन का रिलेशन कुछ इस प्रकार से होता है। अब आपने इस लाइन का स्लोप तो निकाल लिया, सपोज इसको एम वन मान लो, तो एम टू की वैल्यू आपको मिल जाएगी। यहाँ पे एम टू की वैल्यू इसकी मदद से आपने निकाल लिया, यहाँ पे देखो सेम चीज लिखा हुआ है, तो यहाँ से एम टू जो निकालोगे आप तो एम टू निकल के आएगा वन, राइट। तो ये एम टू आ गया वन, तो ये आपका एम टू निकल गया, ठीक है। चलिए अब क्वेश्चन को आगे बढ़ते हैं।
Equation of the line passing through the point two three and having a slope is one. तो अब आप इस लाइन का इक्वेशन बहुत आसानी से निकाल सकते हो। क्यों? क्योंकि आपको इसका स्लोप मिल गया, इसका स्लोप आपने वन निकाल लिया और एक पॉइंट है, एक पॉइंट और एक स्लोप की मदद से कैसे इक्वेशन निकालते हैं ये बात आपने 10.1 में सीखा होगा। तो वहां पे आपको फॉर्मूला दिया होता है, मैं यहाँ पे फॉर्मूला लिख देता हूँ आपके लिए, y minus y one is equal to m x minus x one. ध्यान रहे इस चीज़ में कि आप इस रेड वाली लाइन का, अगर मैं इस रेड वाली लाइन का भी आप इक्वेशन निकाल रहे हो, ठीक है, पॉइंट इसका इस्तेमाल किया और स्लोप भी इसका इस्तेमाल किया। चलिए तो यार यहाँ पे सारी वैल्यूज पुट कर दोगे, जो स्लोप आया था ये m, वहाँ पे m की वैल्यू पुट कर दोगे, m जो था वो वन था, पॉइंट्स x1 और y1 की वैल्यू है टू और थ्री रेस्पेक्टिवली, पुट करने के बाद ये इक्वेशन बन के आएगा। So this is the equation red वाली लाइन का। अब हम बात करते हैं कि इस लाइन का, इस वाली लाइन का, ये जो लाइन है ना, ठीक है, इस बीसी लाइन का इक्वेशन क्या होगा। तो चलिए अब यहाँ पे हम पढ़ेंगे the length of A D, ठीक है, इसको अगर आप डी मान लो, ये तो यहाँ पे ए है, ठीक है, इस पॉइंट को अगर आप डी मान लो, ठीक है, तो इसका आपको लेंथ निकालना है, ठीक है, इसका आपको लेंथ निकालना है। ओके, तो यहाँ पे लिखा हुआ है length of A D is equal to length of perpendicular from A to B C, मतलब वही बात होगी अगर यहाँ पे मैं लेके चलूँ आपको कि जो इसका लेंथ है, इसका जो लेंथ है वो परपेंडिकुलर है, ठीक है, परपेंडिकुलर डिस्टेंस निकाल लोगे लेंथ निकल जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे अगर मुझे इसका लेंथ निकालना है तो मैं इस बीसी लाइन पे जो परपेंडिकुलर डल रहा है वही इसका लेंथ होगा ना, ठीक है। तो बीसी किसी लाइन पे परपेंडिकुलर जब डलता है तो उस वक्त का इक्वेशन आपको यूज करना पड़ेगा, जो कि क्या होता है, अगर आपको यहाँ पे दिखाऊं, ये वाला इक्वेशन होता है। तो चलिए इसको सॉल्व करते हैं आगे। ओके, तो उसके लिए आपको बीसी का इक्वेशन निकालना पड़ेगा, जैसा मैंने बताया। तो आप बीसी का इक्वेशन फाइंड करोगे। अब बीसी का इक्वेशन निकालना भी बड़ा सिंपल है, यही फॉर्मूला इस्तेमाल करो, ठीक है, ये वाला फॉर्मूला आप इस्तेमाल कर लो। बीसी का स्लोप आपको पता ही था, एक्स वन वाई वन भी आपको मालूम है, और वहां से आप बीसी का इक्वेशन निकालोगे। सुपर इंपॉर्टेंट है ये बीसी का इक्वेशन, यही आपकी हेल्प करने वाला आगे जाके, ठीक है। अब आप यहाँ पे नोटिस करना, जब आपने यहाँ पे ये इक्वेशन निकाल लिया वो है एक्स प्लस में वाई माइनस में three is equal to zero, ये बीसी का इक्वेशन है। अब आप इसको कंपेयर करो ए एक्स प्लस में बी वाई प्लस में सी से, तो यहाँ से ए की वैल्यू क्या निकल के आएगी वन, बी की वैल्यू भी वन, ठीक है, बी की वैल्यू भी वन और सी की वैल्यू जो है वो माइनस ऑफ थ्री निकल के आएगी। तो आप आगे बढ़ते हैं। अब देखो जो ये ये है हमारा डी, ठीक है, ये हमें डी निकालना है, राइट, और इस लाइन पे ये परपेंडिकुलर डला हुआ है, तो यहाँ से तो हमने एबीसी निकाल लिया इस लाइन का सारा कुछ, ठीक है, ये एबीसी जो है हमने निकाल लिया। अब हमें डी की वैल्यू निकालनी है, तो ए हमें पता है, ए वन है, बी भी वन है, ठीक है, सी भी हमें पता है, और ये जो एक्स वन वाई वन है, ये नोटिस करो यहाँ पे, ये एक्स वन बनेगा और ये वाई वन बनेगा, राइट, ये बनेगा एक्स वन और ये बनेगा वाई वन, ठीक है। तो यहाँ पे आपको सारी वैल्यूज पुट कर देनी है, ये लेंथ निकल जाएगा which is gonna to be plus का अंडर रूट का टू यूनिट्स। तो I hope कि आपको ये क्वेश्चन समझ आया होगा। क्वेश्चन नंबर एटीन आप लोग ट्राई करना, बहुत ईजी है, वो आपसे सॉल्व हो जाएगा। अगर नहीं समझ में आएगा तो do comment me and I will make a.